कि वेल्कम तो मैं यूटूब चैनल एपिटी एड़ा आज हम एक और इंपॉर्टन कोश्चन लगाएंगे यह कोश्चन एंसे डिबुक से लिया गया है और इस कोश्चन में आपको गिवन है कि डायमेटर के एंड पॉइंट से सरकल के डायमेटर कहीं पर भी बना सकते हैं मैंने ऐसे बना दिया डायमेटर इसके एंड पॉइंट पर अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो वो टेंजेंट आपस में पैरलल होती है यह आपको प्रूफ करना है अब पैरलल होने की कंडिशन आपको पता होना चाहिए नाइंध क्लास में आपको बताया गया है कि कोई भी दो लाइन पैरलल कब होती है जब उनके अल्टरनेट इंटिरियर एंगल बरावर हो या इंटिरियर एंगल का सम 180 degree हो या corresponding angle आपस में क्या हो equal हो तभी यह दोनों lines क्या होती है पैरलल होती है बस यही condition आपको लगा देनी है और यह question solve हो जाएगा तो देखें इसके अंदर आप notice करेंगे कि this line is parallel and this one is the diameter तो ओ से अगर आप radius मिलाएंगे point of contact को तब यह perpendicular होगी tangent perpendicular to radius similarly इस case में भी यह center से point of contact को मिलाने वाली radius है तो यह tangent पर क्या होगी perpendicular होगी इधर भी perpendicular कर सकते हैं अगर यह देखेंगे तो यह alternate interior angle होगा है तो यह line क्या होगी parallel होगी otherwise अगर आप यह वाला angle लेंगे तो यह भी 90 90 plus 90 180 degree तो interior angle का sum कितना होता है 180 degrees के अंदर तो यह line फिर से क्या हो जाएंगे parallel हो जाएंगे तो it depends on you कि आप कौन सा method लिखना चाह रहे हैं तो अभी हम क्या लिखेंगे as OA perpendicular to PQ so therefore angle OPQ is equal to 90 degree by theorem 1 theorem 1 means आप पूरा statement लिखेंगे tangent perpendicular to radius and OB is perpendicular to LM so therefore angle OBL is equal to कितने degree 90 degree by theorem 1 radius perpendicular to या tangent perpendicular to radius so therefore angle OPQ is equal to angle OBL is equal to 90 degree alternate interior angle short में लिख दिया है मैंने पूरा नाम लिखेंगे alternate interior angle so therefore PQ is parallel to LM तो PQ LM के क्या हो जाएगा parallel हो जाएगा नोट कर लीजिए से क्वाओवा जाएगा आशिया कर रदागा जाएगाल मांने कर जाएगा आएगागागा शाटांř 30